bhagalpur Jagdishpur में अपराधियों का हौसला काफ़ी बुलंद है, जिससे बेखौफ बदमाशों ने आपराधिक वारदातों को अंजाम देते हुए पेट्रोल पंप कर्मी से लाखों रुपए लूट की घटना को अंजाम दिया है। बदमाशों ने दिन दहाड़े जगदीशपुर पेट्रोल पंप के मालिक से हथियार के बल पर लूटकांड की घटना को अंजाम दिया है, जबकि इसके बाद सभी बदमाश आसानी से फरार हो गए। दरअसल मामला bhagalpur Jagdishpur बाईपास टी ओ पी मुख्य सड़क मार्ग का है, जहां थाने से महज पचास मीटर की दूरी पर दिन दहाड़े अपराधियों ने हथियार का भय दिखाकर पेट्रोल पंप कर्मी से पाँच लाख इकतीस हजार रुपये लूट लिए। घटना को लेकर मां शक्ति फ्यूल पंप के मालिक मनीष कुमार ने बताया कि मंगलवार की दोपहर जब वे अलीगंज स्थित एस बी आई शाखा में पैसे जमा करने जा रहे थे, तभी रास्ते में ही बाइक सवार दो नकाबपोश बदमाशों ने उसे हथियार का भय दिखाकर पैसे लूट लिए। वहीं मामले को लेकर डी एस पी विधि व्यवस्था डॉक्टर गौरव कुमार ने कहा कि यह जांच का विषय है, जिसे संबंधित थानों को बदमाश की अविलंब गिरफ्तारी के लिए निर्देश दिया गया है। फिलहाल पुलिस मामले को लेकर आगे की कार्रवाई में जुट गई है।
तो मैंने समझाने का कोशिश किया, लेकिन वो इतने तो बोला तुम लोगों को भी जेल भेज देंगे। और यहाँ तक कि इतना इतना फिल्दी लैंग्वेज आज तक कोई भी पदाधिकारी इस तरह फिल्दी लैंग्वेज यूज़ नहीं किया होगा जो लैंग्वेज यूज़ किया। सिर्फ उन्होंने, हो सकता था कि मैं ज़्यादा प्रोटेस्ट करता तो वो हमको मार भी सकते थे, और हो सकता था कि उन्होंने कहा कि कॉन्स्पिरेसी
उनसे गौरव कुमार से गौरव कुमार से आपकी टेलीफोनिक कुछ बात हुई है?
नहीं, टेलीफोनिक नहीं हुई,
कोई किसी से भी टेलीफोनिक?
नहीं। वो वो मेरा भतीजा जो है उन्हीं का नंबर से, जो पंप का मालिक है उसी का नंबर से मेरे नंबर पे कॉल कराया, और वो कराया या उनका और स्टाफ कराया, लेकिन वो करवा करके उनसे पैसा मांग रहा है कि तुम जितना पैसा छिनताई हुआ है उतना पैसा तुम वहाँ पे भेजो ताकि वो हाँ हाँ पंप से लाओ मंगवाओ।
पंप से पंप से लाओ।
अब ये मुझे मुझे लगता है कि वो उसी पैसे को रिकवरी दिखा करके और इन लोगों को चालान करने का मनसा बनाए हुआ है।
चलान मतलब जिनका पैसा गया उन्हीं के ऊपर चलान,
हो स, हाँ उसी को विक्टिम, उसी पे उसी के उसी को ए, उनका इनका डॉक्टर, ये डॉक्टर गौरव डॉक्टर गौरव को मुझे लगता है कि डॉक्टर गौरव जो है वो अपना केस को एक दिन में सॉल्व करने के लिए ये हथकंडा अपना रहे हैं।
ये स्टेटमेंट किनका था?
एक्यूजेशन था, तो जो एक्यूजेशन है वो फॉल्स है और अभी हम लोग इंक्वायरी कर रहे हैं। तो अभी इंक्वायरी करके जो भी सामने आएगा वो शीघ्र शीघ्र आप सबके सामने रख दिया जाएगा।
सर वो कौन सा शख्स है जिससे लूट की बात सामने आ रही है?
ये जो है पेट्रोल पंप से जो है ये पैसा लेके जा रहे थे, इस टाइप का जो है स्टोरी है, कहानी है। लेकिन अभी जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो एक्यूजेशन है ये फॉल्स है और जो भी अभी इंक्वायरी फर्दर इंक्वायरी हो रहा है और जै, जैसे ही सामने आता है फर्दर इंक्वायरी सब कुछ जो है कि अभी मिडवे है और हम लोग अभी सामने
सर पेट्रोल पंप कर्मी ने क्या बताया आपको?
नहीं, वो अभी अभी इन्वेस्टिगेशन चल रहा है। जैसे कि मैंने बोला कि जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि जो एक्यूजेशन लगाया गया था लूट का वो फॉल्स है एक्यूजेशन। वो हम लोग ये तकरीबन ये फाइव लैक्स के आसपास बता रहे थे।
कितना कितना रुपया सर बता रहा था वो?
Bhagalpur Sultanganj के मुरारका महाविद्यालय में मंगलवार से B A part one honours की परीक्षा शुरू हो गई है, जिसमें छह सौ छात्र छात्राओं ने शामिल होकर पार्ट वन ऑनर्स की परीक्षा दी। इस दौरान मुरारका महाविद्यालय के प्राचार्य अमरकांत सिंह ने बताया कि B A part one honours की परीक्षा प्रारंभ हुई है, जो नौ मई तक चलेगी, जबकि उन्नीस मई से तीस मई तक सब्सिडरी विषय की परीक्षा होगी। वहीं मंगलवार को हुई परीक्षा में एक छात्र को नकल करने के आरोप में परीक्षा से निष्कासित कर दिया गया है।
ऑनर्स का एग्ज़ाम शुरू हुआ है और मुरारका कॉलेज में ए के गोपालन का सेंटर पड़ा हुआ है, जिसमें लगभग छह सौ विद्यार्थी प्रथम पाली में परीक्षा दे रहे हैं और अभी तक के अनुसार एक परीक्षार्थी को परीक्षा से निष्कासित कर दिया गया है। परीक्षा शांतिपूर्ण और कदाचार मुक्त हो रही है।
प्रदेश में गर्मी का असर अब दिखने लगा है। हिंदी कैलेंडर की बात करें तो उत्तर भारत में मई जून के महीने में ही बैसाख की तपती धूप सर चढ़कर बोल रही है, जिससे आम जनजीवन काफ़ी अस्त व्यस्त हो गया है और लोग इससे बचाव के लिए तरह तरह के उपाय भी कर रहे हैं। तेज गर्मी और धूप के कारण शरीर में सोडियम की कमी होने लगती है, जिसके कारण लोगों को काफ़ी प्यास भी लगती है। वहीं बेजुबान पशु पक्षियों की बात करें तो वे अपनी समस्या किसी को भी बता नहीं सकते, जिससे उनकी मदद की जा सके। आज हम आपको एक ऐसी ही तस्वीर दिखा रहे हैं जिसमें कई घरों के अलावा अन्य जगहों पर भी गर्मी और धूप में प्यासे पक्षियों को पानी पिलाने के लिए पानी से भरा मटका लगाया गया है। दरअसल भागलपुर निवासी मुकेश कुमार गौरव के साथ कई ऐसे समाज सेवी हैं जो पक्षियों को पानी पिलाने की कवायद में लगे हैं। वहीं सैंडिस कंपाउंड में भी कई ऐसे पेड़ हैं जिस पर पानी से भरा मटका टंगा हुआ है और जब इसका कारण लोगों से पूछा गया तो उन्होंने अपने विचार को साझा करते हुए गर्मी के मौसम में पक्षियों की मौत पानी की कमी से होने की बात कही। साथ ही आम लोगों से भी अपने घर के बाहर या छतों पर पानी से भरा मटका लगाकर रखने की अपील की गई।
बस हमारा उद्देश्य यही है कि पक्षियों की सेवा हो सके और जस जिस तरह से हम लोग कर रहे हैं उसी तरह आम लोग भी आए। यहाँ पर लोग आते हैं अपना सेहत बनाने के लिए, बैडमिंटन खेलते हैं, जॉगिंग करते हैं, बट इस तरफ किसी का भी ध्यान नहीं है कि वो तो पर्यावरण इसको किसी कुछ समझते ही नहीं, सिर्फ अपना अपना देखना है। बट पक्षियों के लिए भी पर्यावरण रहेगा तभी हम लोग रहेंगे, तो ये बहुत निहायत ही ज़रूरी है। तो आम लोग जो यहाँ पर आ रहे हैं उन लोगों से अपील है कि कम से कम आ रहे हैं तो एक बॉटल पानी ज़रूर डालें यहाँ।
रीज़न ये है कि यहाँ पर पक्षियों के पानी पीने की व्यवस्था लगभग नहीं के बराबर है। एक चापाकल दिखा हम लोगों को जो यहाँ से काफ़ी दूर है और इधर काफ़ी सारे पेड़ हैं, पक्षी भी हैं, ये पानी पीने की व्यवस्था लगभग नहीं के बराबर है। इसी कारण हम लोग यहाँ मटका लगाए। स्मार्ट सिटी के तहत तो यहाँ पर पक्षियों के लिए भी ध्यान दिया जाना चाहिए था, लेकिन ऐसा कुछ तो अभी तक नहीं दिखा है। और हम चाहें कि यहाँ के लोग और प्रशासन थोड़ा सा जागरूक हों तो काम थोड़ा आसान हो जाए। ये भीषण गर्मी में जैसे हम लोग पानी के तरस जाते हैं तो पक्षियों और जानवरों के लिए भी पानी की व्यवस्था होनी चाहिए।
बिहार में सुशासन की सरकार है, साथ ही अपराधियों की भी बहार है। ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि यहाँ ठाई ठाई पर थिरकती है नर्तकियाँ और झूमते हुए अपराधी बेखौफ होकर आपराधिक घटनाओं को अंजाम देते हैं। दरअसल बिहार के मोतिहारी से एक तस्वीर सामने आई है, जिसमें ऑर्केस्ट्रा में भोजपुरी गाने के धुन पर हाथ में तमंचा लेकर दो अपराधी फायरिंग करते दिख रहे हैं। video में भोजपुरी गीत पर झूम रही नर्तकियों के साथ सामियाना के बीच गोली चलाने वाला शख्स ठुमके लगाता दिख रहा है। वहीं तेजी से वायरल हो रहे video में पंडाल के दोनों किनारे पर अपराधी झूमते दिख रहे हैं, जबकि एक शख्स के हाथ में देसी कट्टा तो दूसरे शख्स के हाथ में पिस्टल है, जिसमें दोनों बारी बारी से फायरिंग कर रहे हैं। हालांकि SILK TV इस वायरल video की पुष्टि नहीं करता है, लेकिन बताया जा रहा है कि यह video मोतिहारी के कल्याणपुर थाना क्षेत्र अंतर्गत गरीबा पंचायत का है, जहां बाईस अप्रैल की रात्रि गंगा शाह की पुत्री की शादी में बज रहे ऑर्केस्ट्रा के दौरान नर्तकियों के साथ झूमता हथियार लिए शख्स फायरिंग की यह video बताई जा रही है। इधर video को लेकर बताया जा रहा है कि इस पर संज्ञान लेते हुए पुलिस अपराधियों की पहचान कर गिरफ्तारी में जुट गई है।
केहू नहीं बोली चली समियाना में, चली समियाना में आज तुहरे चलते गोली।
bhagalpur समीक्षा भवन में मंगलवार को जिलाधिकारी सुब्रत कुमार सेन की अध्यक्षता में शिक्षा विभाग के अधिकारियों के साथ बैठक आयोजित की गई, जहां शिक्षा व्यवस्था को दुरुस्त करने के लिए डी एम ने अधिकारियों को कई आवश्यक दिशा निर्देश भी दिए। वहीं इस बैठक को लेकर डी एम ने बताया कि कोरोना काल के समय से सरकारी स्कूल की व्यवस्था लचर है, जिसको ध्यान में रखते हुए शिक्षा विभाग के अधिकारियों के साथ तीन बिंदुओं पर चर्चा की गई। डी एम ने कहा कि कोरोना काल के वक्त से ही स्कूल में काफ़ी कम बच्चे पढ़ाई के लिए आ रहे हैं। ऐसे में बच्चों के उज्जवल भविष्य और शैक्षणिक विकास के लिए शिक्षक एवं विद्यार्थियों की उपस्थिति होना आवश्यक है। साथ ही डी एम ने कहा कि स्मार्ट क्लासेज के माध्यम से बच्चों की पढ़ाई काफ़ी आसान हो जाती है, जबकि पुस्तकों के अलावा उन्हें डिजिटल तरीके से भी पढ़ाने की व्यवस्था की गई है। जिलाधिकारी सुब्रत कुमार सेन ने कहा कि रिजल्ट समय पर जारी कर पढ़ाई शुरू कराने का सख्त निर्देश अधिकारियों और स्कूल प्रबंधन को दिया गया है, जबकि मिड डे मील को लेकर स्कूल प्रबंधन द्वारा की जा रही लापरवाही पर नाराजगी जताते हुए डी एम ने अधिकारियों और प्रबंधन के खिलाफ सख्ती बरतने की बात कही। साथ ही डी एम ने कहा कि जितना जरूरी पढ़ाई लिखाई है उतना ही जरूरी भोजन करना भी। इधर बैठक में विद्यार्थियों के मध्याह्न भोजन में किसी तरह की लापरवाही नहीं बरतने और दोषी पाए जाने पर संबंधित अधिकारी के खिलाफ कार्रवाई करने का निर्देश दिया। बैठक में डी डी सी प्रतिभा रानी, जिला शिक्षा पदाधिकारी संजय कुमार सहित शिक्षा विभाग के कई अधिकारी मौजूद रहे।
शिक्षा विभाग की आज विस्तृत समीक्षा हुई है। दो तीन बिंदुओं पर खास हम लोगों ने ध्यान देने के लिए बोला है।
क्योंकि कोविड के कारण इस स्कूलों की स्थिति अच्छी नहीं रही है, स्कूल भी बंद रहे हैं, बच्चे भी पर्याप्त संख्या में स्कूल में नहीं पहुंच पाए थे पहले। तो एक तो उपस्थिति सुनिश्चित कराने के लिए स्कूलों में शिक्षकों की एवं बच्चों की, दूसरा जो स्मार्ट क्लास है वो संचालित हो अच्छे से ताकि बच्चों को क्वालिटी एजुकेशन मिल सके। तीसरा है कि जो एम डी एम का खाना होता है वो क्वालिटी खाना बच्चों को समय से मिल पाए और किसी भी कारण से वो एम डी एम का जो मील है वो बंद नहीं होना चाहिए। अगर वो बंद होगा तो उसमें हम लोग कड़ी कार्रवाई जो इसके लिए रिस्पॉन्सिबल कर्मी हैं, पदाधिकारी हैं, वो उन पर हम लोग करेंगे। तो और कुछ जो विषय हैं वो है क्वालिटी इम्प्रूवमेंट को लेकर के। कुछ स्कूलों को हम लोग टारगेट करने जा रहे हैं हर एक महीने में, कुछ अच्छे स्कूल जिनको सेंटर ऑफ एक्सीलेंस की तरफ बनाया जाए और कुछ खराब प्रदर्शन जिन स्कूलों का रहा है उनमें कैसे हम लोग सुधार करें, इसके लिए एक इंटरेक्शन की व्यवस्था विभिन्न प्रधानाचार्यों की हम लोगों के साथ ये व्यवस्था हम लोग अगले महीने से शुरू करने जा रहे हैं।
आपके नजदीकी शहर बौंसी बिहार में एकमात्र pharmacy college modern institute of pharmacy, जिसमें आपको मिलेगी स्मार्ट क्लास, स्मार्ट लैब और लाइब्रेरी जैसी अत्याधुनिक सुविधाएं। अब आप भी डी फार्मा और बी फार्मा जैसे फार्मेसी कोर्स कर एक निश्चित सरकारी या गैर सरकारी संस्था में जॉब पा सकते हैं। साथ ही अपना खुद का मेडिकल स्टोर भी खोल सकते हैं। इतना ही नहीं, बिहार, झारखंड एवं केंद्र सरकार द्वारा प्रदत्त छात्रवृत्ति का लाभ भी प्राप्त कर सकते हैं। आइए अपने बच्चों को इंटर के बाद फार्मेसी कोर्स करवाकर स्वास्थ्य के क्षेत्र में उनका स्वर्णिम भविष्य बनाइए।
पिछले दो साल से कई पर्व त्यौहार कोरोना संक्रमण, कर्फ्यू और लॉकडाउन में गुजर गए थे, लेकिन दो साल बाद मुस्लिम समुदाय के सबसे बड़े त्यौहार ईद पर कोरोना की कड़वी यादें खत्म होती दिख रही है। यही वजह है कि अब मुस्लिम समुदाय के लोग खुलकर खुशियां साझा करने की तैयारी में जुट गए हैं। ईद की खरीदारी अभी से रिकॉर्ड पर पहुंचने लगी है। भागलपुर का तातारपुर चौक देर रात तक रोशन हो रहा है। यहां दोपहर से रात तक खूब भीड़ जुटी रही है। नौ बजे रात को बंद होने वाला बाजार अब बारह बजे तक खुला रहता है। इस बार ईद की तैयारी के साथ लोग अलविदा की तैयारी में भी कोई कसर नहीं छोड़ रहे हैं। वहीं कारोबारियों का कहना है कि पिछले दो सालों की कमी इस बार पूरी होने की उम्मीद है, साथ ही बिक्री का नया रिकॉर्ड भी बनेगा। इधर तातारपुर मार्केट महिलाओं का सबसे पसंदीदा बाजार बन गया है। कपड़ों से लेकर घर गृहस्थी का सारा सामान यहां मिल जाता है। यही कारण है कि रमजान की शुरुआत होते ही यहां फुटपाथ पर काफ़ी संख्या में दुकानें सज जाती है, जबकि ईद को लेकर bhagalpur मुख्य बाजार सहित तातारपुर बाजार की रौनक दोगुनी हो गई है। मंगलवार की शाम तातारपुर मार्केट में लोगों की भीड़ उमड़ पड़ी। पर्व नज़दीक आते ही टोपी, कुर्ता पैजामा, लुंगी, गंजी, तौलिया, रुमाल, लच्छा सेवई, इत्र, सुरमा आदि की डिमांड भी काफ़ी बढ़ गई है। रेलवे स्टेशन से लेकर तातारपुर मस्जिद तक करीब दो सौ दुकानों में विशेष रूप से ईद के कपड़े बिक रहे हैं। शाम ढलते ही बाजारों में ग्राहकों की भीड़ लग रही है। हालांकि जाम के कारण राहगीरों को परेशानियों का सामना भी करना पड़ रहा है। कपड़ा बेच रहे दुकानदार ने बताया कि पिछले दो वर्ष से कोरोना के कारण ईद के मौके पर बाजार बंद था, लेकिन इस बार बाजार गुलजार है। तातारपुर चौक के समीप स्थित कुर्ता हाउस के संचालक राशिद जमाल ने बताया कि आजकल अधिकतर लोग रेडीमेड कपड़ों को तरजीह देते हैं। उन्होंने बताया कि हमारे यहाँ सभी प्रकार का कुर्ता पैजामा, शेरवानी, नकाब, लुंगी और बच्चों के वस्त्र उचित मूल्य पर उपलब्ध हैं। प्रकृति और पर्यावरण का असंतुलन जिस प्रकार से बढ़ रहा है वह मानव जीवन के लिए बड़ा खतरा है। एक तरफ प्रदूषण तो दूसरी तरफ ग्लोबल वार्मिंग और अब एक और समस्या जलवायु परिवर्तन से मानव जाति पर बढ़ता खतरा, जिससे बचाव के लिए कई तरह के जरूरी उपाय करना आवश्यक है। इसी को ध्यान में रखते हुए स्वास्थ्य, पर्यावरण और ईंधन संरक्षण को लेकर मंगलवार को bhagalpur गांधी विचार विभाग से इंडियन ऑयल और साइकिल एसोसिएशन ऑफ बिहार की ओर से सक्षम साइक्लोथॉन कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस दौरान बिहार साइकिलिंग एसोसिएशन के तत्वाधान में आयोजित साइकिल रैली को स्नातकोत्तर गांधी विचार विभाग के विभागाध्यक्ष डॉक्टर विजय कुमार और विभाग के शोध छात्र रोशन सिंह ने हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। वहीं डॉक्टर विजय कुमार ने कहा कि ऊर्जा संरक्षण के लिए लोगों को संदेश देने के लिए संगठन की ओर से हर वर्ष इस तरह का कार्यक्रम किया जाता है। वहीं मुंगेर विश्वविद्यालय के इतिहास विभाग के विभागाध्यक्ष डॉक्टर गिरीश चंद्र पांडे ने कहा कि हम सभी को अपनी दिनचर्या में सुधार लाकर प्रकृति के अनुकूल जीवन शैली को अपनाना होगा। कार्यक्रम का संचालन सहायक प्राध्यापक डॉक्टर उमेश प्रसाद नीरज ने किया, जबकि धन्यवाद ज्ञापन साइकिलिंग एसोसिएशन ऑफ बिहार के सचिव कौशल किशोर सिंह ने किया। इस दौरान प्रतिभागियों को आलोक राज ने प्रकृति की रक्षा का शपथ दिलाया। वहीं इससे पूर्व महात्मा गांधी की आदमकद प्रतिमा पर पुष्पांजलि अर्पित कर रैली को हरी झंडी दिखाई गई, जबकि छात्रों ने आम लोगों को प्रकृति की रक्षा का संदेश दिया। इधर रोशन सिंह ने कहा कि इस कार्यक्रम के माध्यम से लोगों में पर्यावरण और प्रकृति के साथ बेहतर स्वास्थ्य के लिए लोगों को जागरूक किया जाता है। मौके पर सहायक प्राध्यापक डॉक्टर अमित रंजन, गौतम कुमार, मनोज कुमार दास, शोध छात्र रोशन सिंह समेत काफी संख्या में विभाग के कर्मी और छात्र मौजूद रहे।
अभी हम सभी लोग इंडियन ऑयल और साइकिल एसोसिएशन ऑफ बिहार के तत्वाधान में Cycle race प्रतियोगिता का जो कार्यक्रम चला है, हर साल ये चलता है, जिसके तहत अभी हम लोग हरी झंडी दिखाकर बच्चों को रवाना किए और इसमें से जो भी प्रतिभागी हुए उसे प्रथम, द्वितीय और तृतीय पुरस्कार भी दिए। और कार्यक्रम के बाद हम लोग यही संदेश दिए कि जो साइकिल चलाकर लोग निकले हैं, यह सिर्फ साइकिल नहीं चलाए, यह प्रकृति की रक्षा के लिए एक संदेश दिए। प्रकृति रहेगी तभी हम सुसंस्कृत रहेंगे और हम जीवित रहेंगे।
ये सक्षम के संयुक्त तत्वावधान में आयोजित की जा रही साइकिल रैली, आओ साइकिल चलाएं, मेन उद्देश्य है साइकिल को प्रमोट करना जिससे कि जो है ईंधन का खपत कम हो, प्रदूषण कम फैले। ये हर एक साल जो है सक्षम द्वारा हर एक राज्य के हर एक शहर में आयोजित की जाती है।
अगर झपटमार गिरोह द्वारा आपका मोबाइल छीन लिया गया हो या गुम हुए मोबाइल फ़ोन का मामला थाने में दर्ज हुआ है तो बक्सर पुलिस का साइबर सेल उनको ढूंढ निकालेगी। गुम हुए मोबाइल फ़ोन की तलाश कर उनके मालिकों को लौटाने के लिए बक्सर पुलिस द्वारा चलाए जा रहे विशेष अभियान के तहत पुलिस ने चालीस फ़ोन तलाश किए हैं। अलग अलग व्यक्तियों से बरामद किए गए चालीस मोबाइल फ़ोन को पुलिस अधीक्षक कार्यालय में कार्यक्रम आयोजित कर फ़ोन स्वामियों को बुलाकर बरामद मोबाइल फ़ोन को एस पी ने उसके मालिकों को सौंप दिया। वहीं अपने गुम हुए फ़ोन को वापस पाकर लोगों के चेहरे पर खुशियां छा गई। उन्होंने एस पी नीरज सिंह व पूरी टीम के प्रति आभार जताकर धन्यवाद दिया। इस अभियान के तहत बक्सर पुलिस का साइबर सेल गुम व चोरी हुए मोबाइल फ़ोन की ट्रैकिंग करता है। जब भी या चोरी का फ़ोन संबंधित व्यक्ति चालू करता है तो पुलिस उसकी लोकेशन का पता लगाकर उस व्यक्ति से संपर्क करती है और उसे बताती है कि वे जिस फ़ोन का इस्तेमाल कर रहे हैं वह गुम हुआ है या चोरी किया गया है। एस पी नीरज कुमार सिंह ने बताया कि गुम फ़ोन देने की श्रृंखला में तकरीबन छह लाख रुपए कीमत के फ़ोन बरामद कर मंगलवार को चालीस लोगों को उनके फ़ोन दिए गए। फ़ोन ट्रैक कर बरामद करने में बक्सर साइबर सेल की टीम की भूमिका सबसे सराहनीय रही। एस पी ने कहा कि इस उपलब्धि के लिए पूरी टीम को नगद पुरस्कार से पुरस्कृत किया जाएगा।
में हम लोग करीब पंद्रह बीस दिन से इस अभियान में हमारी टीम लगी हुई थी, जिसमें अन्य ज़िलों में जैसे भोजपुर ज़िला में और औरंगाबाद ज़िले में ऐसा नहीं था कि पहले हम लोगों ने मोबाइल बरामद नहीं किया था। अभी तक जो है कि पूरे छः महीना में हम लोग करीब डेढ़ सौ के आसपास मोबाइल बरामद किए और संबंधित लोगों को हम लोगों ने दिया भी। लेकिन जो दूसरे ज़िले में एक अभियान के तहत इसका जो है कि निष्पादन किया जाता था, उसी हिसाब से हम लोगों ने भी यहाँ पर शुरू किया है। तो प्रथम चरण में हम लोगों ने दिसंबर से लेके और अब तक, अब अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस से लेकर अब तक जितने भी मोबाइल हमारे जो चोरी का या छीनने का या मिसिंग का जो सनहा दर्ज हुआ था या कांड दर्ज हुआ था, उसमें हम लोगों ने कुल अभी चालीस जो है बरामद मोबाइल किया है। और आपके सामने हम लोगों ने अधिकांश लोगों को जो इनके धारक थे उनको हम लोगों ने सौंपा।
आगे भी हम लोगों का ये अभियान चल रहा है और आगे भी इस तरह के बरामदगी हम लोग करेंगे। और ख़ास करके मोबाइल के साथ साथ जो वाहन भी मोटरसाइकिल चोरियां हो रही हैं, वाहन चार चक्का के वाहन चोरी हो रहे हैं, उस पर भी हम लोग अभियान शुरू कर रहे हैं।
bhagalpur पीरपैती प्रखंड के प्रगति मैदान में उज्जवल शाह की पुण्य स्मृति पर सत्संग कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस दौरान राष्ट्रीय संत श्री श्री असंग देव जी महाराज का पदार्पण हुआ, जहां से भव्य शोभा यात्रा भी निकाली गई। वहीं कार्यक्रम का नेतृत्व संयोजक राजद प्रखंड अध्यक्ष रंजीत शाह, मुखिया प्रीति कुमारी और शाह परिवार के द्वारा किया गया, जबकि सत्संग का उद्घाटन पूर्व सांसद शैलेश कुमार उर्फ बूलो मंडल, मुख्य अतिथि पीरपैती विधायक ललन पासवान, कहलगांव विधायक पवन यादव, जिला परिषद अध्यक्ष टुनटुन शाह और जिला परिषद उपाध्यक्ष प्रणब कुमार समेत कई अतिथियों ने संयुक्त रूप से फीता काट कर किया। वहीं कार्यक्रम में सभी जनप्रतिनिधियों का स्वागत अंग वस्त्र देकर किया गया। मौके पर पूर्व विधायक रामविलास पासवान, जिला परिषद सदस्य जनार्दन आजाद, जदयू प्रखंड अध्यक्ष विवेकानंद गुप्ता, रमेश रमन यादव सहित काफी संख्या में लोग मौजूद रहे।